प्यार इसको मिलता है या आपको?
ज़्यादा प्यार पापा से मुझे मिलता है और मम्मा से उसको मिलता है। मम्मा का फेवरेट है वो और मैं पापा की।
आप?
मोटिवेशन वो मम्मा थी बट <laughs> यही है कि पापा ज़्यादा प्यार करते हैं दोनों।
आप कम प्यार करती हैं इनसे?
प्यार कम नहीं करती, मम्मा थोड़ी स्टिक हो जाती है, जैसे कि लेक्चर मिस, आज मम्मा लेक्चर मिस कर रहे हैं, मैंने बोला नहीं नहीं करना है लेक्चर मिस, पूरा एक घंटे का लेक्चर करना ही करना है। बीमार थी और खुशी सुन के, इसका रिजल्ट का सुन के थोड़ा अच्छी हो गई हूँ मैं, बेटर फील कर रही हूँ अपने आप में।
बीमारी थोड़ी ठीक हो गई।
मुझे दिखता था कि मेरे पापा कितनी मेहनत करते हैं, धूप नहीं देखते, सर्दी नहीं देखते, बाहर जाते हैं, पैसे लाते हैं। और एक होता है कि आप पहले से ही आपके पास बहुत ज़्यादा पैसे हैं, एक मिडिल क्लास जो फैमिली होती है उसके लिए बहुत मुश्किल होता है कि इतने बड़े स्कूल में पढ़ाना।
Cbse Class 12th का रिज़ल्ट जो है वो गुज़श्ता कल आ चुका है और हर साल की तरह इस साल भी जम्मू के बच्चों ने नुमायाँ कामयाबियाँ हासिल की हैं। और आज की अगर बात करें तो हमारे साथ अभी Nikita Sharma जी मौजूद हैं, जिन्होंने 94.8 मार्क्स जो है 12वीं जमात में लिए हैं। अभी इनकी फैमिली भी हमारे साथ यहाँ पर मौजूद है, सबसे बातचीत करने की कोशिश करेंगे। अ, सबसे पहले तो मुबारकबाद आपको।
Thank you.
मुझे ये बताएं कि सबसे पहले जब रिज़ल्ट आउट हुआ तो सबसे पहले रिज़ल्ट किसने देखा आपका?
अ, जब रिज़ल्ट आउट हुआ था तो मैं सोई हुई थी और घर में सब काम कर रहे थे और मेरी मासी का कॉल आया, उन्होंने बोला कि आपका रिज़ल्ट आउट हो चुका है। तो पहले तो मुझे बिलीव नहीं हुआ, तो रिज़ल्ट मैंने ही सबसे पहले साइट खोली थी और वहाँ पे लिंक आ गया था सामने और मुझे यकीन नहीं हो रहा था कि रिज़ल्ट आ चुका है, क्योंकि पहले कोई प्रायर अपडेट नहीं हमें आया था। और मैं सबको कॉल करके पूछ रही थी कि रिज़ल्ट आ गया है, नहीं आया, नहीं आया, ऐसे बोल रही थी। बट बाद में मैंने जब रिज़ल्ट चेक किया तो बहुत ज़्यादा <laughs> एक्साइटेड हो गई मैं, क्योंकि जितने सोचे थे उतने आ चुके।
किसको फिर खुशखबरी आपने अपनी फैमिली में सबसे पहले सुनाई?
अम, सब फैमिली दोनों मम्मा पापा मेरे पास बैठे हुए थे जब मैं रिज़ल्ट चेक कर रही थी, तो सबसे पहले अपने मम्मी पापा के साथ शेयर की थी मैंने।
बिल्कुल। अ, उम्मीदें क्या कुछ थी, कितनी परसेंटेज लानी थी आपने?
उम्मीद मैंने स्टार्टिंग में 98 सोचा था और उसके बाद जैसे ही मैं पेपर देती गई और घर में भी कंडीशन थोड़ी ऐसी हो गई एट the end, तो मुझे लगा कि एटलीस्ट मैंने जो 98 सोची थी उसकी एटलीस्ट 95 तो टच कर जाऊं, मैं बहुत नीचे ना चली जाऊं, क्योंकि वो मेरा फिर ये था कि सेल्फ़ कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा डाउन हो जाता, क्योंकि मैंने स्टार्टिंग से ही बहुत मेहनत की थी और एंड में ही जब आपको पूरा परिणाम अ, देना होता है, पूरे साल के एंड में आपको लिखना होता है जाके, उसी समय में ही प्रॉब्लम्स बहुत सारी फैमिली में आ गई, बहुत सारी फैमिली इश्यूज़ थे, तो फिर मैंने सोचा कि नहीं 95 तो एटलीस्ट टच करनी ही करनी है मैंने।
मुझे एक चीज़ बताएं कि 94% लाने के लिए कितनी मेहनत करनी पड़ती है, कितने टाइम एक दिन में पढ़ना पड़ता है?
मेहनत तो बहुत करनी पड़ती है, बट ऐसा नहीं होता कि आप एक दिन में आपने पढ़ लिया तो आपके इतने नंबर आ जाएंगे, क्योंकि एक लाइन जो मैंने पढ़ी थी स्टार्टिंग में, एक लाइन, एक मोटिवेशनल लाइन थी, वो मैंने यूट्यूब से पढ़ी थी और उसने मुझे बहुत ज़्यादा कंसिस्टेंट से पढ़ने का, मतलब कि रोज़ मुझे पढ़ना है। और वो ये लाइन थी कि सफलता एक दिन में नहीं मिलती, बट सफलता एक दिन ज़रूर मिलती है। तो इस लाइन ने मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट किया कि इस लाइन ने मुझे फोर्स किया कि मुझे नहीं, मुझे रोज़ पढ़ना है, चाहे मैं दो घंटे क्यों ना पढ़ूँ, मुझे रोज़ पढ़ना है बैठ के। तो मैंने रोज़ स्टार्टिंग में मैंने रोज़ फोर आवर स्टडी किया और एग्ज़ाम के दौरान मेरे को जैसे टाइम मिलता था, जैसे सुबह मिलता था तो मैं सुबह पढ़ लेती थी, शाम को मिलता था शाम को पढ़ लेती थी। तो मैंने टाइम टेबल नहीं था मेरा फिक्स कोई, बट मैं पढ़ाई रोज़ करती थी।
बिल्कुल। हाँ, इनके वालिद साहब भी हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं। सर, कितनी खुशी हो रही है 94 परसेंट आपके बच्ची ने लाए हैं?
अच्छी हो रही है।
अच्छी हो रही है।
अच्छी हो रही है।
तो जब रिज़ल्ट आया तो फिर मिठाइयाँ वगैरह तकसीम हुई?
<laughs> होगी, अभी नहीं दी, अभी होगी आगे।
अच्छा, हाँ, इस तरफ जो है इनकी मॉम भी हमारे साथ मौजूद है। वैसे लगता नहीं है कि ये इनकी मॉम है, फिर भी जो है, लेकिन ये हकीकत है कि इनकी मॉम ही है। जब हम यहाँ पर इंटर हुए तो हमने सोचा कि इनकी शायद दीदी हैं, इनकी बड़ी दीदी हैं, इनसे भी बातचीत करते हैं। मैम, कितनी खुशी हो रही है कि आपकी बेटी ने जो है वो ninety four point eight ninety four point eight percent marks लाए हैं ट्वेल्थ में?
बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है, इतनी खुशी है कि वो शब्दों में नहीं बयां कर सकते। खुशी बहुत ज़्यादा है। इतनी मैं बीमार थी और खुशी सुन के, इसका रिज़ल्ट का सुन के थोड़ा अच्छी हो गई हूँ मैं, बेटर फील कर रही हूँ अपने आप में।
बीमारी थोड़ी ठीक हो गई।
अब तो लग नहीं रहा कि दवाई खाने की भी ज़रूरत है कि नहीं, इतना अच्छा लग रहा है।
बिल्कुल। मुझे ये बताएं कि सिर्फ पढ़ती हैं ये या आपका का, काम में आपका हाथ भी बटाती हैं?
नहीं, पहले तो नहीं थी क्योंकि ऑनलाइन क्लासेस थी, सुबह आठ बजे लग जानी और दो बजे तक ऑनलाइन, बच्चा पूरा दिन फ़ोन पे, फिर उसके बाद फ़ोन पे ही सारा काम, बच्चे के पास इतना था नहीं टाइम, तो मैं भी इतना वो करती नहीं थी डिस्टर्ब बच्चे को। चलो ऑनलाइन है, वैसे भी बच्चे को कुछ समझ में लेक्चर कुछ आते हैं कुछ नहीं आते, बच्चा फिर वो खुद से ही कर रहा है, तो बच्चे के पास इतना वो प्रेशर नहीं डालना। जब मैं बीमार हुई तो मैंने इसको तब भी नहीं बोला, मगर बच्चे के खुद ही इसके माइंड में था कि मम्मा भी अब बेड पे है तो थोड़ा करना ही पड़ेगा। तो सुबह के जो दो घंटे लेती थी पढ़ने के और जो शाम को टाइम रात को बचता था दो तीन घंटे वो लेती थी, बाकी करती थी, घर का भी मैनेज करती थी। उस कंडीशन में इसने इतने अच्छे लिए हैं।
बिल्कुल।
अगर कंडीशन और मेरी बेटर नहीं ख़राब होती, बेटर रहती, तो ये 98 पॉइंट आगे भी टच कर सकती थी, इतना कॉन्फिडेंस था मुझे इसके ऊपर।
बिल्कुल।
तो वो कंडीशन कुछ ऐसी हो गई, क्योंकि ये पता तो चलता नहीं आजकल शरीर का कि कब क्या हो जाए, तो उसकी वजह से ही इसका फिर भी बहुत खुशी है कि इसने अच्छी मार्क्स।
मुझे एक चीज़ बताएं कि पेरेंट्स का कैसा सपोर्ट रहा आपको और एक बच्चे की कामयाबी के पीछे पेरेंट्स का कितना अहम रोल रहता है?
अ, मेरे पेरेंट्स का तो बहुत ज़्यादा अहम रोल था, क्योंकि हमारा जो दौरान था, जिस दौरान में हम अपने पेपर्स दे रहे थे, वो घर पे था। और घर पे अगर आपको पढ़ाई वाला इन्वायरमेंट मिले और बहुत ज़्यादा ऐसा सब आपके साथ रहे तो वो बहुत ज़्यादा चाहिए था घर पे, क्योंकि एक ऑफलाइन दौरान से निकल के हम ऑनलाइन में आए थे और हमारे लिए बिल्कुल एक एक्सपेरिमेंट था हमारे साथ कि ये हमारे साथ अचानक हो चुका था और नहीं पता था कि इसके साथ कोप अप कैसे करना है हमें। बट मेरी मम्मी मेरी मोटिवेशन बनी। पहले मैं एक एवरेज स्टूडेंट थी, मैं बहुत एवरेज नंबर्स लेती थी और मेरी मम्मी ने मेरे को समझाया, मेरी मम्मी बैठी मेरे पास, मम्मी मेरे साथ हर दिन बात करती थी। ऑनलाइन क्लास में कोई भी इशू हो मुझे, मेरी मम्मी मेरे को सब कुछ समझाती थी। चाहे उन्होंने मेरी पढ़ाई में मदद नहीं की, वो तो मैंने खुद ही की सब कुछ, बट वो जो एक मोटिवेशनल एक सपोर्ट होता है घर पे, वो भी थे और मेरे पापा भी थे मेरे साथ। पापा हमेशा बोलते थे मैं बहुत मेहनत करता हूँ, तुम्हें भी करनी है उतनी ही मेहनत, जितना मैं खून पसीना एक करता हूँ तुम्हें भी करना है, तुम्हें भी उतनी मेहनत करनी है। तो मुझे दिखता था कि मेरे पापा कितनी मेहनत करते हैं, धूप नहीं देखते, सर्दी नहीं देखते, बाहर जाते हैं, पैसे लाते हैं। और एक होता है कि आप पहले से ही आपके पास बहुत ज़्यादा पैसे हैं, एक मिडिल क्लास जो फैमिली होती है उसके लिए बहुत मुश्किल होता है कि इतने बड़े स्कूल में पढ़ाना और मतलब मंथ इतनी फ़ी होती है मंथ की कि बहुत ज़्यादा होता है कि मिडिल क्लास के लिए सोचना भी। तो मेरे पापा ने मेरे लिए किया और मैंने मतलब मेरे को था कि मेरे को अपने पापा को निराश नहीं करना है, जितने उन्होंने पैसे भरे हैं एटलीस्ट उतनी ज़्यादा खुशी मैं उनको दे पाऊँ और आगे भी दूंगी मैं उनको उतनी खुशी मेहनत करके।
बिल्कुल। आपका एक छोटा सा भाई भी है, ज़्यादा प्यार इसको मिलता है या आपको?
ज़्यादा प्यार पापा से मुझे मिलता है और मम्मा से उसको मिलता है। मम्मा का फेवरेट है वो और मैं पापा की।
आप कह रही हैं कि मोटिवेशन मुझे अपनी मॉम से मिली है, कह रही हैं पापा मुझे ज़्यादा प्यार करते हैं, ये ऐसा क्यों?
हाँ। बट वो था कि मोटिव पापा हमेशा वही है कि पापा ने बाहर रहना, पापा को नहीं पता थी दिन पूरी क्या सिचुएशन है। सुबह हमारी क्लासेस लगती थी, मम्मा ने उठाना मुझे क्लासेस के लिए, बोलना मुझे, फोर्स करना, नहीं मिस करनी क्लास तूने, नहीं मिस करनी। पापा पूरे दिन बाहर होते थे, तो वो मोटिवेशन वो मम्मा थी। बट <laughs> यही है कि पापा ज़्यादा प्यार करते हैं दोनों।
आप कम प्यार करती हैं इनसे?
प्यार कम नहीं करती, मम्मा थोड़ी स्ट्रिक्ट हो जाती है, जैसे कि लेक्चर मिस, आज मम्मा लेक्चर मिस कर रहे हैं, मैंने बोला नहीं, नहीं करना है लेक्चर मिस, पूरा एक घंटे का लेक्चर करना ही करना है। मम्मा आज ये कर दें, वो मम्मा ने तो डांटना है। अगर मम्मा ऐसा मना, दोनों ना, दोनों में से एक ना करेगा तो फिर बच्चे को मोटिवेशन कहाँ से मिलेगी।
बिल्कुल।
पापा बोलते थे चल रहने दे, अभी शाम होगी, अभी रात होगी, अब थोड़े इसको रेस्ट लेने दे। मैं बोला, नहीं, जो अभी इसका रात को बिल्कुल फ्री टाइम होता है बच्चे का, शांत होता है, एनवायरनमेंट भी घर का बिल्कुल शांत होता है, तो उसमें अगर एक घंटा भी बच्चा पढ़ लेना, बच्चा बहुत कुछ गेन कर लेता है।
बिल्कुल।
तो इसीलिए मम्मा थोड़ी स्ट्रिक्ट हो जाती है, तो पापा प्यारे लगते हैं फिर। <laughs> पापा कभी ऐसा बोलते नहीं।
चलें, बहुत से लोग ऐसे भी होते हैं, मतलब बेटों को ज़्यादा सपोर्ट मिलती है और बेटियों को कम सपोर्ट मिलती है, चाहे पढ़ाई के मामले में देखें, किसी भी मामले में देखें, तो बेटियों को थोड़ा पीछे ही धकेला जाता है एज़ कंपेयर टू बॉयज़। उन पेरेंट्स के लिए क्या कुछ मैसेज रहे?
बल्कि ये तो मैंने एक्सपीरियंस किया है, ये मेरे रिलेटिव्स, मतलब ऐसा है कि लड़कियों को वो ज़्यादा पैसा नहीं खर्च करते, क्योंकि वो बोलते हैं कि लड़की आ गई उसकी शादी ही करनी है एट the end जाके।
बट मेरे पापा ने उनमें से उठ के मेरी फैमिली में आज तक कोई ऐसा नहीं था जिन्होंने इतने बड़े स्कूल में डाला हो और इतना बड़ा सपना देखा हो कि मुझे अपनी लड़की को वहाँ तक ले जाना है। क्योंकि हर कोई यही देखता है कि नहीं, मैं पैसा नहीं खर्चूंगा, वो वेस्ट चला जाएगा, क्योंकि एट the end उसकी मैरिज करवा देनी है मेरे को। बट मेरे पापा बोलते हैं कि नहीं, मुझे अपनी लड़की को लेके जाना है, आगे बहुत लेके जाना है। जब पापा ने मुझे स्कूल में डाला था, जेके पब्लिक स्कूल में, तो अ, पापा को बहुत रिलेटिव्स ने बोला था कि इसको क्यों डाल रहे हो तुम, आगे जाके इसकी शादी करवा देनी है तुमने। बहुत बोला था घर पे पढ़ा ये कर लो, तुम यहीं पे भी पढ़ा सकते हो, बट पापा ने बोला नहीं, मैं वहीं पे पढ़ाऊँगा। उन्होंने बोला कि आप कैसे पैसे निकालोगे, आपका तो कुछ है नहीं ज़्यादा, मतलब अ, मतलब एक होता है गवर्नमेंट जॉब वाले, तो वो ऐसा तो आपका कुछ है नहीं, तो आप कैसे करोगे। तो बट पापा ने बोला नहीं, जैसे मर्ज़ी हो जाए, बट मैं पढ़ाऊँगा इसको यहाँ पे। तो पापा का एक ड्रीम था मुझे इतने बड़े स्कूल में पढ़ाना, और पापा का ये भी था कि जब मैं स्कूल से निकलूँ तो मैं अपना नाम एक वहाँ पे छपवा के निकलूँ कि नहीं, इसने नाम रोशन किया स्कूल में, हर एक इंसान वहाँ पे याद करे, वहाँ पे फ़ोटो लगे और हर एक चीज़। तो I think so मैंने वो चीज़ की है।
अब नेक्स्ट क्या कुछ प्लानिंग है, क्योंकि ट्वेल्थ के बाद बाद से ही शुरू हो जाता है कि मुझे क्या करना है, मुझे लाइफ में क्या बनना है, आपकी क्या कुछ प्लानिंग है?
अ, मेरी प्लानिंग ना, जब मैंने टेंथ पास की थी और इलेवेंथ में सब्जेक्ट्स लेने की चॉइस मेरे को आई थी, तो तब से ही मेरी प्लानिंग थी कि मुझे यूपीएससी ही करना है। यूपीएससी मतलब मेरा तब से ही ड्रीम है और मेरे को ये है कि मुझे बस यूपीएससी क्रैक करना है और एक बार लपसाना जाना है मुझे और मुझे ऑफिसर्स के साथ पूरा इंडिया घूमना है। और ये मेरे दिल में बहुत ज़्यादा ख्वाहिश है कि मैं वहाँ पे जाऊँ और अ, मतलब हर दिन हर हर रात में यही सपना देखती हूँ कि मैं कब वहाँ अपने आप को देखूँगी, उस स्टेज में अपने आप को देखूँगी, अपने पेरेंट्स को देखूँगी अपने साथ। तो मेरा तब से ही था, दो साल बैक से ही, कि मेरे को बस यूपीएससी क्रैक करना है। इसलिए मैंने अपने सब्जेक्ट्स ह्यूमैनिटीज़ रखे कि मेरा इसमें मुझे पता चल जाए कि मैं कितना स्कोर कर सकती हूँ और कौन सा सब्जेक्ट ऐसा है जिसमें मेरा ज़्यादा होल्ड है। तो इसलिए मेरा दो ईयर बैक से ही सपना है यूपीएससी, और आगे भी रहेगा और पूरा भी होगा ज़रूर।
चलो, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। हमारी भी यही दुआएं रहेंगी कि आपका ये सपना जो है वो पूरा हो। आ, कहते हैं ना कि मेहनत कामयाबी की कुंजी है और मेहनत अगर इंसान करे तो किसी भी हद तक जो है वो जा सकता है, कोई भी मंजिल जो है वो तय कर सकता है। और जिन बच्चों के थोड़े मार्क्स कम आए होंगे उन्हें जो है वो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, मेहनत थोड़ी सी करें, इंशाल्लाह आने वाले वक्त में आप भी जो है वो बेहतर कर सकते हैं। और ये Nikita Sharma जी थी हमारे साथ, जिन्होंने आ, अपने माँ बाप का नाम जो है वो रोशन किया ninety ninety four point eight percent marks ला के। और उन लोगों तक भी हम ज़रूर पहुंचने की कोशिश करेंगे, बाकी के बच्चों के पास भी हम पहुंचने की कोशिश करेंगे जिन्होंने अच्छे मार्क्स लाए हैं। कोशिश करेंगे कि उनके पास भी हम जाएं और उनसे भी बातचीत करें। आपकी क्या राय है ज़रूर बताइएगा। ऐसी मज़ीद अपडेट्स के लिए देखते रहिए Enquirer Today। अपने मेज़बान को दीजिए इजाज़त।